तेलंगाना के रामप्पा मंदिर को यूनेस्को से मिला वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा। तेरहवीं सदी में बना रामप्पा मंदिर को यूनाइटेड नेशन की शाखा यूनेस्को से वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा प्रदान किया गया। तो दोस्तों, ये जो तेलंगाना का रामप्पा मंदिर है उसी को अब यूनेस्को से मिल गया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा और यह मंदिर तेरहवीं सदी में बना था। तो आपको ये भी जानकारी को ध्यान रखना है कि अब भारत की ओर से वर्ल्ड हेरिटेज साइट में एक और नाम जुड़ गया है और यह है तेलंगाना के रामप्पा मंदिर। वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की चौवालीसवीं बैठक में यह फैसला लिया गया। तो दोस्तों, यहाँ पर ये जानना है कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट की जो कमेटी होती है उसकी चौवालीसवीं बैठक हो रही थी और उसी में यह फैसला लिया गया और इसी के साथ ही रामप्पा मंदिर को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिल गया है। नॉर्वे ही एकमात्र देश रहा जो इस मंदिर को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में दर्जा दिलाना नहीं चाहता था। बैठक में जितने भी देश थे उसमें से केवल नॉर्वे ही एकमात्र ऐसा देश था जो इस मंदिर को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में दर्जा नहीं दिलाना चाहता था, मतलब इसको शामिल कराना नहीं चाहता था नॉर्वे। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है, जिसे तेरहवीं सदी में काकतीय राजा गणेश देव ने बनवाया था। तो यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है, भगवान शिव इसमें विराजमान है और इसे तेरहवीं सदी में काकतीय वंश के जो राजा थे उनका नाम है गणेश देव, तो उन्होंने ही इसको बनवाया था, काकतीय राजा गणेश देव। यह मंदिर निर्माण तकनीक और मजबूती के लिए जाना जाता है। दोस्तों, यह जो मंदिर है वह निर्माण तकनीक और मजबूती के लिए जाना जाता है। तो ये किस प्रकार से, तो इसको देखते हैं। तो इसका जो नींव है, नींव में सैंड बॉक्स तकनीक का इस्तेमाल हुआ है। सैंड बॉक्स मतलब बालू के बॉक्स का तकनीक हुआ है इसका नींव बनाने में। साथ ही साथ भूकंप के झटकों को सहने की क्षमता, इसमें भूकंप के झटकों को सहने की क्षमता भी है इस मंदिर में, यह भी आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंतर्गत सबसे पहले भारत की ओर से अजंता और एलोरा गुफाएं, आगरा का किला और ताजमहल को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था। तो भारत की ओर से सबसे पहले अजंता और एलोरा की गुफाएं, आगरा का किला और ताजमहल को यूनेस्को की ओर से वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था और यह 1983 में यह दर्जा मिला था इनको। और सबसे लेटेस्ट में भी जो है वह कौन है, तो सबसे लेटेस्ट में जो है रामप्पा मंदिर तेलंगाना, और यह जुलाई 2021 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला। तो आपको यह याद रखना है। और भारत में अब तक टोटल 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हो गए हैं। तो ये भी आपको याद रखना है कि टोटल जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट 38 है। तो 38वां कौन है, तो यह है रामप्पा टेम्पल तेलंगाना। यह करंट अफेयर्स है, तो आपको ये याद रखना है। अगला करंट अफेयर्स की बात करते हैं तो जापान की मोमिजी निशिया ने सबसे कम उम्र की ओलंपिक गोल्ड मेडल जीतने वाली एथलीट बनी। यह भी आपको याद रखना है कि जापान की मोमिजी निशिया जो है वह सबसे कम उम्र की ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाली एथलीट बनी है और इनकी उम्र है अभी तेरह साल तीन सौ तीस दिन। तो तेरह साल तीन सौ तीस दिन है इनकी उम्र और इन्होंने ही सबसे कम उम्र में गोल्ड मेडल जीता ओलंपिक में। और यह जापान के खिलाड़ी हैं और इनका जो खेल है वह है street skateboarding. Street skateboarding इनका खेल है और इस खेल को पहली बार ओलंपिक में शामिल किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। पहली बार ओलंपिक में खेल को शामिल किया है स्ट्रीट स्केट बोर्डिंग और इसी में सबसे कम उम्र की जो है एथलीट बनी गोल्ड मेडल जीतने वाली हुआ है जापान की मोमिजी निशिया। तो ये इतनी जानकारी आपको याद रखना है, करंट अफेयर्स है, हो सकता है यहीं से क्वेश्चन पूछ लिया जाए आप लोगों को।